नमस्कार दोस्तों, स्वागत आप सभी का। दोस्तों, सीईटी हो गई, लेकिन इतने अंक ज़रूरी, सभी खामियों को दूर किया जाए, टेक्निकल भर्तियों का क्या होगा? यदि आप कंप्लीट डिटेल जानना चाहते हैं तो वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखें। इससे पहले यदि आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और इस वीडियो को लाइक भी ज़रूर करें। तो देख लेते हैं क्या नई अपडेट आई है। दोस्तों, सबसे पहले मैं आपको न्यूज़ दिखाने से पहले कुछ चीज़ें बता देता हूँ। जैसा कि आपने देखा था, पिछला सीईटी है उसके अंदर चार गुना वाले मैटर पे बहुत ज़्यादा जंग छिड़ी थी। इसको क्वालिफाई किया जाए, इसके ऊपर भी बहुत ज़्यादा मतलब प्रयास किए गए थे बहुत सारे साथियों के। और एक और मामला था जो कि अभी हाल ही में हुआ है, post wise versus group wise वाला। कोई बोल रहा है कि पोस्ट वाइज होना चाहिए, कोई ग्रुप वाइज, या यानी कि ज़्यादातर बच्चे ग्रुप वाइज में खुश थे, लेकिन HSSC ने पोस्ट वाइज किया क्योंकि उन्होंने पॉलिसी में डाल रखा था। और एक मामला क्या छिड़ रहा था कि टेक्निकल भर्ती है उनको सीईटी से अलग किया जाए, क्योंकि बहुत सारे ऐसे कैंडिडेट मैंने भी देखे हैं जिनके सीईटी के अंदर मान लो अड़तीस, चालीस या पैंतालीस नंबर आए हैं और उसके बाद जो उनका टेक्निकल एग्ज़ाम हुआ है, मेंस एग्ज़ाम हुआ है, उसके अंदर उन्होंने बहुत अच्छा स्कोर कर रखा है, पैंसठ, सत्तर, अस्सी तक स्कोर कर रखा है। यानी कि यहाँ तो अड़तीस, चालीस या बयालीस नंबर थे और उधर देखोगे तो उसने सत्तर से अस्सी परसेंट तक नंबर है वो ले रखे हैं। तो इससे साफ साफ ये पता चल रहा है कि जो कैंडिडेट टे, टेक्निकल यानी कि जो टेक्निकल लाइन में अच्छी रुचि रखता है, इंटेलिजेंट है जो कैंडिडेट, तो उससे नॉन टेक्निकल में उसकी जो है उसका स्किल टेस्ट लेने की ज़रूरत नहीं होनी चाहिए। ये भी बहुत सारे साथियों की डिमांड थी। तो इन सबसे रिलेटेड मैं आपको दिखा देता हूँ एक न्यूज़ क्या आई है। सीईटी में संशोधन हो तो ऐसा कि सभी क्वालिफाई हो। पहली बात तो ये बताई गई इसमें कि अगर संशोधन करना है तो ऐसा संशोधन करो कि सभी को, जितने भी क्वालिफाई कैंडिडेट है सबको मौका दिया जाए। सरकार ग्रुप सी और ग्रुप डी की पदों की भर्ती के लिए सीईटी में संशोधन करने जा रही है। गलियारे में इसकी चर्चा भी हो रही है क्योंकि अभी तक सिर्फ एक बार ही सीईटी हुआ है जिसके आधार पर यह भर्तियां हुई है, मगर लाखों युवा इंतजार कर रहे हैं कि नया सीईटी हो। पुराने सीईटी में कई खामियां थी, कुछ खामियां तो पंजाब एवं हरियाणा हाईकोर्ट ने सामाजिक आर्थिक मानदंड के अंक हटाकर दूर कर दी, मगर पद और कैटेगरी के लिए शॉर्ट लिस्ट करने का फॉर्मूला सही नहीं है। यह चार गुना का है। गलियारे में युवा मांग कर रहे हैं कि इस बार यह गलती मत की जाए। सीईटी पास सभी उम्मीदवारों को अपनी अपनी योग्यता अनुसार पदों के लिए नॉलेज टेस्ट लेने का अधिकार दिया जाना चाहिए, यानी सीईटी को क्वालिफाई बनाया जाना चाहिए। और कुछ अफसर तर्क देते हैं कि नॉलेज टेस्ट में ज़्यादा उम्मीदवार हो जाएंगे, मगर यह तर्क सही नहीं है। अब कुछ चीज़ें मैं बता देता हूँ आपको, कई जगह मैंने देखा है यूट्यूब चैनल या फिर टेलीग्राम ग्रुप या कहीं पे ये बोल रहे हैं कि सीईटी को क्वालिफाई कर दिया जाए, बहुत अच्छी बात है, ये भी आप सही कह रहे हो, क्वालिफाई की मांग सभी उठा रहे हैं, लेकिन वो ये कह रहे हैं कि क्वालिफाई करना है तो इसको जो क्वालिफाई का क्राइटेरिया है वो साठ परसेंट कर दो, यानी कि अभी रिजर्व कैटेगरी का चालीस है और जनरल कैटेगरी का पचास परसेंट है, तो उसको वो डिमांड कर रहे हैं कि साठ परसेंट कर दिया जाए।
एक तरफ से तुम्हारी बात सही है कि हो सकता है कि ठीक है मेंस में ज़्यादा कंपटीशन नहीं होगा, लेकिन एक चीज़ और मैं आपको बताना चाहूँगा। मान लो जिसके फॉर एग्जांपल किसी के 59 नंबर आ गए या 50 नंबर आ गए, कितने भी आ गए मान लो, अब आपने देखा है सीटी तीन साल में जाके हुआ है, यानी कि अगर उसके दो चार नंबर कम रह गए क्वालिफाई से, जैसे अभी मान लो पचास चालीस से कम रह गए थे, तो उसको क्या है आने वाले दो तीन साल कोई भी मौका देखने को नहीं मिलेगा। तो अगर ये क्वालिफाई का क्राइटेरिया साठ पे पहुंच जाता है तो पहली बात तो आपने देखा है कि बहुत सारी ऐसी कैटेगरी है जिनके अंदर कैंडिडेट ही पूरे नहीं होते हैं। तो अगर साठ परसेंट वाला कर, कर दिया जाएगा तो आप खुद सोच के देखो वो कैंडिडेट कहाँ से आएंगे, यानी कि सीटें फिर से खाली जाएगी। दूसरी चीज़ आपको और बताना चाहूँगा, एच के आर एन की जितनी भर्तियाँ हो रही है उसके अंदर भी अभी सी ई टी अनिवार्य कर दिया गया है और सी ई टी क्वालिफाई अनिवार्य कर, कर दिया गया है उसमें। तो अगर ये साठ परसेंट वाला क्राइटेरिया होगा तो वो ना तो एच के आर एन यानी कि जो आउटसोर्स की भर्तियाँ हैं उनमें भी ट्राई नहीं कर पाएंगे और परमानेंट में तो वो ट्राई कर ही नहीं पाएंगे। या तो फिर ऐसा होना चाहिए कि सी ई टी है वो साल में दो बार होना चाहिए, दो बार कंफर्म, एक या दो बार सी ई टी हो, फिर तो साठ परसेंट ये है कि अगर कोई कैंडिडेट रह जाता है किसी कारणवश तो उसको दोबारा मौका दे दिया जाए। अब कुछ साथी ये कहेंगे कि ऐसे तो कोई भी होगा, चालीस में से रह जाएगा, पचास में से भी रह जाएगा। चालीस पचास वाला क्राइटेरिया ऐसा है कि जो थोड़ा बहुत पढ़ने वाला कैंडिडेट है उसको क्वालिफाई करने का मौका मिल जाता है, और जो आप साठ वाली बात कर रहे हो तो उसमें मेरे हिसाब से ये चीज़ थोड़ी गलत नज़र आ रही है। बाकी आप अपनी राय कमेंट करके ज़रूर बताएं, वीडियो को लाइक ज़रूर करें और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। आपने वीडियो यहाँ तक देखी, आपका बहुत बहुत धन्यवाद।